स्वाकते आप लोगों का साधियास मॉम की चैनल में एक नए वीडियो के साथ तो आज हम पनाने वाले चीजी एक प्रेड ओमलेट तो देखिए ये बहुत टेस्टी बनता है ट्राइजर कीजिये का आप लोग तो देखिए ये कितना अच्छा बनता है चीजी बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा तो देखिए सबसे पहले हम एक ले लेंगे मैं यहां पर दो एक यूस कर रही हूं सबसे पहले हम कस्मीरी लाल मिंच पाउडर देदेंगे और फिर गरम मसाला फिर ब्लैक पेपर पाउडर और फिर नमक स्वागनुसल और फिर धनिया पत्त फिर कटे हुए प्यास और फिर कटे हुए चिलीज ग्रीन चिलीज और फिर हम इन सब को मिक्स कर देंगे अब इसमें हम अलसी डालेंगे जिसे इंगलीज में फ्लैक्सेट्स कहते हैं और फिर हम इसे भी मिक्स कर देंगे अब हम एक तवे पर ओइल डालेंगे फिर हम अपना एक का जो मिक्स्टर है वो डाल देंगे और फिर हम चार ब्रेट स्लाइस लेके एक एक करके इसके उपर रख देंगे और फिर इसको अच्छे से फ्राई करेंगे दोना तरफ से बटर दे के तो हम बटर रख रहा है इसके उपर और फिर हम इसे पलट देंगे यह प्रोसेस आपको अच्छे से करना है नहीं तो तूट भी सकता है एक और फिर हम फिर से पलट देंगे अब हम इसमें चीज डालेंगे एक एक स्लाइस लेके थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे और फिर हम बीच में से इसे कट कर देंगे और फिर जो और दो ब्रेड है उसको जिसमें चीज स्लाइस डाला था उसके उपर रख देंगे और फिर और फिर हम इसे फिर से बीच में से तोर देंगे और फिर यह हो गया हमारा तयार चीजी एक ब्रेड ओमलेट तो चलिए अब हम इसे सर्फ करते हैं यह देखिया हमारा तयार हो चुका है चीजी एक ब्रेड ओमलेट इतना अच्छा बनाएं इसे आप केचप के साथ भी सर्फ कर सकते हैं और चीली शास के साथ भी सर्फ कर सकते हैं तो कैसा लगा आपको हमारा यह रेसिपी हमें जरुर कॉमेंट करके बताएगा और फिर घर पर ट्राइब ही कीजिएगा तो आपको अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना अगर आपको ऐसे और रेसिपी अच्छे चाहिए तो हमारे चैनल को करना में लोते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई झाल झाल